हे एवरीवन, सो एक और वीडियो में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं कि क्यों मार्केट्स ने फ्राइडे को एक क्रैकडाउन दिया एंड मंडे को भी ऐसा ही कुछ एक्सपेक्टेड है क्रैकडाउन। तो अब इस टाइप की मार्केट्स में कैसे Stocks को सेलेक्ट करना है, क्या करना है, तो हम उसके बारे में बात करने वाले हैं। तो कुछ सेक्टर्स हैं जो मैंने पर्सनली सेलेक्ट किए हैं कि अगर इनमें कोई पुल बैक्स आते हैं तो इन को हम पकड़ने वाले हैं फॉर बाइंग। ओके, तो अब सबसे पहले लेट्स अंडरस्टैंड, एक बार मैं आपको एक एनालॉजी दे देता हूं कि फ्राइडे को मार्केट ने क्रैकडाउन क्यों दिया था, क्या रीजन था। लोग पूछ रहे थे जापानीज मार्केट क्यों टूटी है, this and that. So let's understand. Okay, so मैं आपके सामने एक प्रेजेंटेशन देता हूं यहां पर कि अगर आप यहां देखेंगे ब्लैक फ्राइडे इवेंट क्यों हुआ था, राइट। तो अगर आप देखेंगे सबसे पहले जापान के अंदर एज you know एक डिफ्लेशन की सिचुएशन है, तो वहां पर इंटरेस्ट रेट्स बहुत कम है। ओके, तो उन्होंने इंटरेस्ट रेट बहुत कम रखी हुई है। तो अगर आप फॉर एग्जांपल जापान में लोन बोरो करते हैं, पैसे बोरो करते हैं, तो ऑन एन एवरेज आपको कुछ डेढ़ परसेंट के अंदर मिल जाता है, ठीक है। अब एक बहुत कॉमन, अ, सिनारियो होता है फॉरेक्स मार्केट्स में या इंटरनेशनल मार्केट्स में कि जापान से लोन लिया जाता है और ऑस्ट्रेलिया के अंदर उसको इन्वेस्ट किया जाता है एंड बीच में जो एक आर्बिट्राज होता है उस पर पैसा कमाया जाता है, कन्वर्जन रेट्स एंड एवरीथिंग काटने कूटने के बाद एक इस टाइप से गेम चलती है, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलियन और A U D J P Y का जो पेयर होता है फॉरेक्स मार्केट्स में, उसने उसमें भी क्रैकडाउन आया है। अब इसमें होता यह है कि ऑन एन एवरेज ऑस्ट्रेलिया के अंदर आपकी जो एफडी रिटर्न्स हैं वो साढ़े चार परसेंट के करीब है। तो आपको पता है डेढ़ परसेंट ये कन्वर्जन चार्जेस सब कुछ काट वाट के सब कुछ करके फिर भी एक बंदा आधा एक परसेंट आराम से आर्बिट्राज में निकाल सकता है। तो उसी चीज़ का वहाँ फायदा उठाया जा रहा है एंड, uh, पेयर में भी ट्रेड किया जा रहा है। तो मेनली इन पेयर्स में इसलिए ट्रेड किया जाता है कि आर्बिट्राज सिचुएशन देखी जाती है, ठीक है। अब अगर आप नेक्स्ट देखेंगे बैंक ऑफ जापान में क्या हुआ था, इंटरेस्ट रेट इंक्रीज हुई है, उसी की वजह से फॉल आया, राइट। तो, अ, अ, ये जो आपका जापानीज बैंक्स हैं, सेंट्रल बैंक है वहाँ का, उन्होंने इंटरेस्ट रेट इंक्रीज की है। तो हुआ क्या है, जो सारा उधार का पैसा था जो ऑस्ट्रेलिया में लगा हुआ है अब वो वापस चाहिए, उस पर प्रेशर बिल्ड हो गया। और जब भी उधार के प्रेस-, पैसे पे, लेवरेज मॉर्टगेज पे प्रेशर बिल्ड होता है तो जनरली हाउसिंग सोसाइटीज हो गई या फिर बैंक सिस्टम्स हो गए, वो कोलैप्स होते हैं, ऐसा होता है। ओके, तो ये सेम चीज़ 2008 में भी हुई थी, राइट। और अब मैं नहीं बोल रहा कि ऐसा कोलैप्स होगा या कुछ होगा, बट एक, अ, जो प्रेशर आया है बहुत तगड़ी तरीके से वो उसी वजह से आया है। तो जापानीज येन को प्रोटेक्ट करने के लिए against US dollar interest rates को बढ़ाया गया है। ओके, तो ये बेसिक आपको मैंने एक, अ, मैक्रो इकोनॉमिक्स टाइप चीजें सम-, समझा दी हैं कि हुआ क्या है, ठीक है। अब चलो ये चीज हो गई फाइन। अब नेक्स्ट क्या है कि यार तो यूएस मार्केट्स क्यों टूटी, तो जो शाम को नॉन फार्म पेरोल डेटा आया, अ, एम्प्लॉयमेंट नंबर्स आए, वो सबके सब ना बिलो एक्सपेक्टेशंस आए। ओके, तो वो नेगेटिव थे वो। तो अब हुआ क्या कि वो जो कार्ड वाला सिस्टम नहीं होता, एक कार्ड फेंका सबके सब गिरने लग जाते हैं, तो वही चीज हो गई। सुबह से क्रिप्टो के अंदर, फॉरेक्स के अंदर, लंदन इनमें प्रेशर था, ये सेम प्रेशर शाम की मार्केट्स में भी आ गया और वो और इंक्रीज कैसे हो गया, जैसे डेटा मैच नहीं किया। ओके, और जब भी मार्केट्स ऑल टाइम हाई के आसपास होती है तो होता क्या है, मार्केट्स को बहाना चाहिए होता है करेक्ट करने के लिए। ओके, और अगर आप एक चीज ऑब्जर्व करेंगे इन यूएस मार्केट्स और इंडियन मार्केट्स और कोई भी global markets like Australian markets या फिर यूरोपियन मार्केट्स में, तो 10% टाइप का करेक्शन अभी तक नहीं आया है। ओके, सिंस 2020, राइट। तो मार्केट में जब करेक्शन आ रहा है ना, वो उसी चीज का है। और मैंने आपको क्या बार-बार एक चीज बोली है कि मार्केट्स तब ब्रेक होती हैं when the last buyer is in. Okay, और आप देख सकते हैं जब इलेक्शंस वाले दिन पे मार्केट ने एक बहुत बड़ा क्रैकडाउन दिया था, हार्डली लोगों ने वहां पर एंट्री की होगी। लोग डर में रहे थे कि भाई अब तो यहां से मार्केट टूटेगी, बहुत बढ़ गई है, और वहां से मार्केट भाग गई ऊपर, राइट। मैंने आपको बताया भी था कि मैंने nifty बीस में पैसे डाले थे 245 के रेट पे, now it, it went to 276, 280 something. अब प्लान है कि दोबारा अगर 260 के नीचे आएगा, 255, 240 समथिंग पे आएगा तो ऐड करेंगे। अपना प्लान बहुत क्लियर है, अब मार्केट कहीं भी जाए अपना प्लान क्लियर है। बट लोगों में फियर जनरेट होना चालू हो गया। अब उनको ये लग रहा है कि मार्केट में सी ऑफ रेड हो जाएगा, सब गिर जाएगा, सब टूट जाएगा, तबाह हो जाएगा, तो उनके दिमाग में अब मल्टीप्लाई होना चालू होगा। और टीवी चैनल्स तो वैसे भी उस चीज को मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, वो फियर बनाएंगे, उनका काम है वो बनाना, राइट। तो अब हुआ ये है, लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, मार्केट को करेक्शन चाहिए था, मार्केट ने करेक्शन ले लिया। अब मंडे को क्या लगता है, मंडे को सो ऑब्वियस सी बात है जो फ्राइडे का इंपैक्ट हुआ है वो मंडे को आएगा और इस सुबह सुबह साढ़े पांच छह बजे से शुरू हो जाएगा। तो मंडे बहुत बिजी रहने वाला है। क्रिप्टो के अंदर भी mostly I I will be sitting somewhere around five, five thirty से मैं बैठना चालू कर दूंगा, क्योंकि, अ, मुझे लगता है कि इंपैक्ट आना चाहिए सुबह मॉर्निंग सेशन में, एशियन मार्केट से इंपैक्ट आएगा। तो आई, I will be active, uh, from the morning on that day, और मैं तो लाइव आऊंगा आप लोगों के साथ 9 बजे के करीब मार्केट्स के अंदर। तो मेक श्योर आप लोग भी, अ, चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड मंडे को मतलब कि कल आप लोग मेरे साथ लाइव रहिएगा, जिससे जो भी अपॉर्चुनिटीज होगी इन मार्केट्स हम लोग उसको सीज करने की कोशिश करेंगे। ओके, सो नाउ अब एक और पंगा क्या है, इसराइल ईरान का जो वॉर है, ऊपर से आपकी यूएस यूके की वॉरशिप्स चली गई हैं वहां पर, तो काइंड ऑफ एक एस्केलेशन ऑफ वॉर का एक वो आ रहा है। एंड, uh, ईरान, uh, बेसिकली जस्टिफाई कर रहा है कि उनकी सॉइल पे एक सिटीजन को मारा गया है, तो this is act of war, so they have the right to reply this and that, तो they are planning that. And then Russia का, uh, एक एयरक्राफ्ट है जो that is famous for carrying weapons that has reached Iran, तो समथिंग is, is escalating. तो मार्केट्स को ना ये चीजें पसंद नहीं है, तो उस वजह से और सी ऑफ रेड आना चालू हो रहा है और ये सब चीजें क्रिप्टो को, फॉरेक्स को, सबको इंपैक्ट कर रही हैं, इवन गोल्ड को इंपैक्ट कर रही हैं, ठीक है ना। तो ये सब चीजें हैं, राइट। तो अब हम लोग क्या करेंगे, अब हमारा अगला सवाल आता है कि यार अपॉर्चुनिटी है क्या, कहीं अपॉर्चुनिटी है, कुछ समझ सकते हैं हम लोग क्या सिचुएशन है अपनी। तो सबसे पहले अब हम लोग क्या करते हैं, प्लान नंबर वन है, हम पहले nifty banknifty का प्लान समझ लेते हैं कि भाई कहाँ पर और नेक्स्ट लेवल्स हैं, क्या है। बहुत बड़ा लंबा चौड़ा एनालिसिस नहीं रहने वाला बिकॉज यार कल एक्सपेक्टेड है गैप डाउन होगा। तो जो लोग ओवरनाइट मार्केट्स में trading करते हैं, लाइक बीटीएसटी लेते हैं, एसटीबीटी लेते हैं, ये उन्हीं के दिन चल रहे हैं अभी। और मार्केट में हर प्लेयर का दिन आता है, वो पुल बैक ट्रेडर हो, ब्रेकआउट ट्रेडर हो, या फिर ये तुक्का ट्रेडर हो, जो B T S T S T B T होते हैं। तो डोंट माइंड यार, बट तुक्का ही होता है ये। तो ये जो तुक्के ट्रेडर्स होते हैं इनमें ये सब चीज़ें होने वाली है। तो सबके दिन आते हैं, मार्केट सबको मौका देती है, ठीक है। तो अभी इनका दिन है, तो इनको कमाने दो पैसे, इनको अच्छा करने दो। इन्होंने तीन चार दिन बाद ये सारा पैसा गवाही देना है, तो दैट इज प्रीटी नॉर्मल, तो ठीक है। तो पुल बैक ट्रेडर्स का मौका आएगा जो हम, जो मैं करता हूँ, ओके। वन ट्रेड सिस्टम का भी मौका आएगा जो मैं करता हूँ। तो हम लोग उसकी वेट करेंगे समझदारी से, तरीके से, और कुछ सेक्टर्स पे मेरी नज़र है, उस पर भी हम लोग ध्यान देंगे। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, let's start with Nifty and bank Nifty analysis. Let's understand कि यार अब यहाँ पर सिचुएशन क्या है अपनी, ठीक है। सो, सबसे पहले what I am going to do is, हम लोग uh, चलते हैं nifty पे। तो हम लोग nifty पे चलते हैं। nifty के अंदर यार अगर आप लोग यहाँ पर चार्ट देखेंगे, मैं वीकली चार्ट से शुरू करता हूँ, ठीक है, मैं वीकली चार्ट से शुरू करता हूँ। तो अगर आप यहाँ देखेंगे यार nifty में जो लास्ट एक डिसेंट करेक्शन आया था वो आपका आया था इन द बजट वीक, वो बजट कह रहा हूँ मैं, in the election week only, वो जो तीन और चार जून को था, और वो बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट्स है। मैंने आपको बार बार बोला है जितने Stocks हैं जो तीन और चार के ऊपर हैं उन्हीं में प्लानिंग करिए बाय करने का, बिकॉज अगर यहां से भी मार्केट करेक्शन होने के बाद घूमती है और वो ये अपना तीन और चार तारीख का लो नहीं तोड़ती है, तो भाई ध्यान रखिएगा इस बात को, जो सेक्टर्स इसको फॉलो करेंगे यही सबसे पहले रिकवर करेंगे, ठीक है। अभी बताऊंगा कौन से वो दो सेक्टर्स हैं जो मैं देख रहा हूं, ठीक है, जिसमें कुछ अलग गेम चल रही है, तो इनमें कोई करेक्शंस आएगा तो मेरी हिट लिस्ट में रहने वाले हैं, ठीक है। सुनाओ, अगर अब आप यहां पर देखेंगे, मैंने यहां पर क्या किया है, फिफ्टी मूविंग एवरेज लगा दिया जो कि ब्लैक है, और उसके बाद मैंने टेन एंड ट्वेंटी लगा दिया, बस मैंने इससे ज़्यादा कुछ नहीं किया। अगर आप यहाँ देखेंगे, यहाँ पर क्लियरली मार्केट में अगर आप देखेंगे कुछ खास करेक्शन आया ही नहीं है। लास्ट जो प्रॉपर करेक्शन भी आया गाइस वो आपका आया है uh, 2022 में, एक थोड़े टाइम के लिए मार्केट साइडवेज थी, उसके बाद कोई करेक्शन नहीं आया। तो अगर आप, मैं आपको यहाँ से एक बार दिखाऊं, इधर से अगर आप देखेंगे मार्केट में एक करेक्शन आया था समवॉट uh, यहाँ पर, ठीक है, अठारह परसेंट के करीब का एक करेक्शन था, आप यहाँ देख सकते हैं इधर। और ये मैं वीकली चार्ट खोल के बैठा हूं और वीकली चार्ट में अगर आप देखेंगे ये करेक्शन स्टार्ट हुआ था समवॉट अराउंड अठारह अक्टूबर को और ये चला था आपका सत्ताईस जून दो हज़ार बाईस तक। तो मतलब आप लेके चलिए कि ऑलमोस्ट सात आठ महीने में अठारह परसेंट का करेक्शन आया था, ठीक है, एक बारी में नहीं आया, सात आठ महीने में आया है, ठीक है। तो अब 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 इसमें होगा क्या, उसके बाद आप देख सकते हैं मार्केट बिल्कुल अपने ट्रेंड पे है, अप है बिल्कुल प्रॉपर तरीके से। तो एक करेक्शन यहाँ पर आना बनता है। तो करेक्शन के एरियाज क्या हो सकते हैं, या तो करेक्शन के एरियाज ट्वेंटी फोर थाउजेंड होगा या फिर आपका twenty three thousand five hundred होगा या फिर समवॉट अराउंड ये twenty two thousand one hundred five hundred ये वाले एरियाज रहने वाले हैं। तो ये जो मैंने डाउन एरो मार्क किया हुआ है यहाँ से लेके ट्वेंटी टू फाइव हंड्रेड से लेके समवॉट अराउंड ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, ये एक एरिया है जहाँ पर एक अच्छा करेक्शन आ सकता है। तो आपको इन्हीं एरियाज में ढूँढने हैं, जब मे बी नीचे तक ना आए, मे बी इससे पहले करेक्ट हो जाए मार्केट, दस परसेंट ना टूटे, मे बी चार परसेंट टूटे, पाँच परसेंट टूटे, but that should be a good opportunity for you to buy, ठीक है ना, ये आप ध्यान रखिएगा। तो मैंने आपको हेड्स अप दे दिया है। तो अब एक बार हम लोग अगर इसका एक डेली चार्ट देखें, डेली चार्ट देख लेते हैं। तो डेली चार्ट पे आप देख सकते हैं गैप डाउन हो रहा है, तो अब उस दिन भी गैप डाउन होने वाला है। तो एक्सपेक्टेड है कि मार्केट कम से कम दो परसेंट गैप डाउन खुलेगी। तो अगर हम दो परसेंट देखें यहाँ पर, इसका इस क्लोज से अगर हम लोग दो परसेंट एक बार चेक करें, टू परसेंट, टू परसेंट के करीब अराउंड यहाँ पर, तो आप एक्सपेक्ट करिए कि twenty four thousand two fifty या थ्री हंड्रेड के पास मार्केट ओपन करेगी। तो कम से कम तीन सौ चार सौ पॉइंट एक्सपेक्टेड है कि मार्केट गैप डाउन ओपन करेगी। ओके, अगर उनकी मार्केट दो परसेंट तो हमारे, हमारी एक डेढ़ परसेंट तो डाउन खुलेगी खुलेगी, ठीक है ना, एग्जैक्ट नहीं खुलेगी तो कुछ तो कम खुलेगी, तो इतना आप ध्यान रखिएगा, राइट। तो ये सीन हो गया। अब एक काम करते हैं, हम लोग आ जाते हैं तीस मिनट के चार्ट पे एंड देख लेते हैं कोई आसपास के लेवल्स हैं जहां पर हमें कुछ बाइंग करने का मौका मिल पाएगा। तो आप यहाँ देखिए, यहाँ पर जहाँ करेक्शन आ रहा है, जहाँ पर एक्सपेक्टेड करेक्शन है, ये गाइज लेवल है twenty four thousand two fifty का। तो अगर प्राइस, अगर प्राइस इस लेवल के पास टिकती है, इस लेवल के पास अगर प्राइस टिकती है, ये देख रहे हैं आप, ये जो मैंने यहाँ पर मार्क किया हुआ है, अगर प्राइस इस लेवल के पास टिक के नीचे ब्रेक करती है तो हमारे पास एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी आएगी और चांसेस हैं कि मार्केट में सेलिंग ही आने वाली है, because, uh, ये एक, uh, न्यूज़ बेस्ड गैप डाउन हो रहा है, तो जो सेंटिमेंट है वो इस टाइम पे नेगेटिव टर्न अराउंड हो गए हैं। अब हमें ये देखना होगा कि मंडे को मार्केट क्या करती है, क्या यहाँ से बाइंग लेती है या फिर इसके नीचे सेलिंग करती है। तो अगर बाइंग लेगी तो छोटी-छोटी क्वांटिटी में ट्राई करेंगे, सेलिंग करेगी तो डिसेंट क्वांटिटी में अपना सेल की तरफ करेंगे क्योंकि वो डायरेक्शन की साइड पे है, ठीक है। तो ये अपना छोटा सा प्लान है और कुछ इसमें प्लान नहीं कर सकते हैं गाइज। एक लेवल है जो हमने एज पर डाउ जोन्स या नास्डैक जैसे बंद हुआ है उस हिसाब से एक हमने एक दो परसेंट का हिसाब निकाल लिया कि मार्केट मोस्ट प्रॉब्ली यहाँ पर ओपन हो सकती है, तो ये आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। सो नेक्स्ट एक काम करते हैं हम लोग, नेक्स्ट एक बार देख लेते हैं banknifty. सो banknifty में अगर मैं आप लोगों को एक हफ्ते का चार्ट दिखाऊं तो banknifty में guys clearly as you can see banknifty के अंदर यहाँ पर एक प्रॉपर सा करेक्शन चालू हो गया है। ऑल टाइम हाई से मार्केट नीचे आ रही है। तो अगर इधर मैं ऑल टाइम हाई से मैं टेन परसेंट का करेक्शन अगर लेके चलूँ, टेन परसेंट का करेक्शन, तो मोटा मोटी यहाँ पर आएगा हमारा सीन, ठीक है। अब आप एक चीज अंडरस्टैंड करिए, in nifty and in banknifty दोनों के अंदर जो एरियाज हैं ये सारे के सारे ना आपके इलेक्शन लोस के अंदर ही आ रहे हैं, इलेक्शन लोस को नहीं तोड़ रहे हैं, तो उसका मतलब market in the long run positive ही है। ये करेक्शन में हमें फायदा उठाना है किस चीज का, फॉर बाइंग अपॉर्चुनिटीज, ठीक है। इतना तो क्लियर हो गया आपको। अब एक बार मैं अगर इसका डेली चार्ट ओपन करूं तो डेली चार्ट पे आप देख सकते हैं कि बैंक्स जो है वो ज्यादा प्रेशर में है, तो क्लियरली 200 ये आपका 50 मूविंग एवरेज के पास है ये, ये डेली चार्ट के अंदर। एंड, uh, अब यहाँ से एक्सपेक्टेड है कि मार्केट कम से कम 2% डाउन ओपन हो सकती है। तो अगर हम 2% यहाँ पर देखें, अ, 2% आपका आता है लगभग इस रेंज पे, तो 50,000 के पास मार्केट ओपन हो सकती है। और अगर 50,000 का लेवल ब्रेक होता है डाउन साइड पे तो एक और एस्केलेटेड फॉल आ सकता है, ये आप ध्यान रखिएगा। तो होगा ये एशियन मार्केट्स नेगेटिव, अगर वो नीचे फॉल देती हैं तो और ये 2% डाउन खुलता है, 50,000 के नीचे एकदम से फॉल आएगा। फिर लंदन खुलता है, लंदन में अगर फॉल आया तो इसमें और एस्केलेशन आएगा। तो कल की मार्केट बड़ी न्यूज बेस्ड रहने वाली है। तो हम लोग कल की मार्केट्स में क्या करने वाले हैं, we going to watch the world markets. World markets के हिसाब से सब कुछ चलने वाला है, तो हम लोग कल ये सब गलती नहीं करेंगे। अगर वर्ल्ड मार्केट्स में डाउन मूव आ रहा है तो हम लोग भी डाउन मूव ही प्ले करेंगे। ओके क्लियर, ठीक है। सो नेक्स्ट क्या है गाइज, एक बार नेक्स्ट मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखा देता हूँ एक 15 मिनट का चार्ट कि 15 मिनट के चार्ट पे क्या सीन हो रहा है यार, कौन सा नेक्स्ट सपोर्ट लेवल है जो हम लोग देख सकते हैं, सपोर्ट या फिर एटलीस्ट, अ, वो वाला लेवल जहां पर, अ, एक्सपेक्टेड है कि यार मार्केट ना इधर से मे बी एक छोटा सा पुल बैक दे और फिर मे बी सेल करते हैं। तो आप देख सकते हैं ये 2% के करीब मैंने यहाँ पर मार्क कर दिया है, ठीक है। अ, तो अगर लो से देखते हैं तो आप वही ले लो कि 50,000 के नीचे गेम ओवर होने वाली है, बहुत तगड़ी वाली। तो कोई सपोर्ट है यहाँ पर, एक बार ये देख लेते हैं, nifty banknifty का कुछ सपोर्ट यहाँ पर बन रहा है नहीं बन रहा। तो पहला सपोर्ट गाइज यहाँ पर आ रहा है, ये आप देख सकते हैं, अगर, अ, 50,580 के पास, तो पहला सपोर्ट तो यहाँ पर आ रहा है। तो अगर मान लो ये सपोर्ट के आसपास मार्केट ओपन होती है तो इस सपोर्ट के नीचे एकदम से फॉल आएगा, तो ये 50,600 के नीचे आराम से 300-400 पॉइंट का फॉल आ जाएगा मॉर्निंग मॉर्निंग के अंदर। उसके बाद सेकंड इवेंट होगा आपका 12 बजे के बाद, ठीक है। तो आप अलर्ट रहिएगा इस चीज़ के अंदर। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मार्केट में अब जो लेवल्स हैं, जैसे ही ये लेवल टूटता है ना, 50,500 का लेवल टूटता है, ये जो लेवल जब भी जैसे ही टूटेगा मार्केट में एकदम से कम से कम, कम से कम 1000-2000 पॉइंट का फॉल आना ही आना है। तो आप अलर्ट रहिएगा इसके अंदर। अभी हम लोग अपसाइड का नहीं देख रहे हैं, अभी हम वेट कर रहे हैं कि मार्केट कहाँ जाके टिकती है और उसके बाद हम लोग अपना नेक्स्ट प्लान बनाएंगे, ठीक है। अभी इस टाइम पे आपको स्विंग ट्रेड्स नहीं करना है, हमें प्रिपरेशन करनी है स्विंग ट्रेड्स की, क्लियर है। तो अगर मैं आप लोगों को गाइज एक बार एक, एक छोटा सा एनालिसिस दे दूं आपको, जैसे यहाँ पर मैं कैसे कौन कौन से शेयर देख रहा हूँ। अगर मैं आपको दिखाऊं nifty ऑयल एंड गैस दिखाता हूँ। ऑयल एंड गैस में अगर आप देखेंगे, अगर मैं इसका वीकली चार्ट आपको दिखाऊं, यहाँ पर एक वीक का चार्ट दिखाता हूँ, तो अगर आप यहाँ पर एक वीक का चार्ट देखेंगे, एक वीक का चार्ट देखिए आप, ये देखिए, ये जो सेक्टर्स हैं सारे के सारे, ये यार ये बहुत नेक्स्ट लेवल ट्रेंड में है, इस टाइम में बहुत नेक्स्ट लेवल भाग रहे हैं। तो यहाँ से अगर कोई करेक्शन आता है, कुछ आता है, तो मेरे नज़र में रह, रहेगा nifty ऑयल एंड गैस। उसके बाद एक मैं नज़र में रखने वाला हूँ अपना एक सेक्टर रहने वाला है मेरा nifty का आईटी। आईटी के अंदर अगर करेक्शंस आते हैं, आप ये देख सकते हैं आईटी में मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये थर्टी सेवन थ्री हंड्रेड, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो अगर मान लो कोई बड़ा करेक्शन आता है और थर्टी सेवन थ्री हंड्रेड के नीचे मार्केट ट्रैवल करती है, तो मुझे लगता है कि फिर मार्केट में ना ये वाला जो एक जो स्विंग है ना ये खत्म हो जाएगा। उसके बाद फिर मार्केट शायद थोड़े टाइम साइडवेज रहे, जैसे वो दो हज़ार इक्कीस से लेके बाईस में रही थी, अठारह परसेंट जब करेक्ट किया था, तो वो वाली मार्केट शायद दोबारा शुरू हो जाए, ठीक है। तो हम लोग इस सब चीज़ों के लिए ओपन रहने वाले हैं। So we have to relax and see what is the next thing that we are about to do, ठीक है। तो I hope ये सब चीज़ें आपको क्लियर हो गई हैं, सेक्टर आपको क्लियर हो गया है, कौन-कौन से सेक्टर्स में क्या-क्या सीन है। तो एक बार आप अगर आप, अ, एक एक करके जाएंगे, फार्मा जैसे है तो मेरे लिए, अ, IT हो गया, फार्मा हो गया, ऑयल एंड गैस हो गया, ये बहुत इंपॉर्टेंट सेक्टर्स हैं जहां पर मैं कोई भी पुल बैक की वेट करूंगा for a better buying opportunity, ठीक है। तो इन्हीं सेक्टर्स के अंदर हम लोग कुछ Stocks देखने वाले हैं। तो I hope आपको ये सब चीज़ें समझ में आ गई हैं। अब एक बार मैं आप लोगों को अपने पीसी पे लेके जाऊंगा और वहां पर एक बार हम चेक करते हैं, ओके।
तो ट्रेडर्स, जो मेरी लिस्ट में Stocks हैं जिसमें मैं पुल बैक्स की वेट कर रहा हूँ, उनमें से इंश्योरेंस सेक्टर इस टाइम पे टॉप पे है, ओके। मैंने आपको लास्ट वाले एनालिसिस में एक, अ, स्टॉक बताया था, the new India assurance करके, ओके। और मैंने आपको इस पर क्या बोला था कि यहाँ पर ना बहुत अच्छा पैटर्न बन रहा है, अमेजिंग पैटर्न बन रहा है। यहाँ पर आपको दिखा सकते हैं, मैंने फुल एनालिसिस आपके साथ शेयर किया था कि यहाँ पर क्या हो रहा है, नेकलाइन बन रही है, एक, अ, लिक्विडिटी ग्रैब चेक हुआ है, प्राइस क्या कर रही है, अभी यहीं घूम रही है। तो मोस्ट प्रॉब्ली क्या होगा, अभी अभी गैप डाउन होगा या कुछ होगा तो प्राइस यहाँ घूम के जैसे ही ब्रेकआउट देती है या दोबारा से मेरे को, अ, टू फोर्टी टू या, अ, टू फिफ्टी के पास मिलती है और वहाँ स्टे करती है, तो you know these stocks can be on my list, ठीक है। अब इसी के जैसे आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल देखते हैं, ओके। तो इसमें वीकली देख लेते हैं एक बार। तो वीकली के अंदर कोई पैटर्न है? बिल्कुल है। तो आप यहाँ देख सकते हैं एक प्रॉपर सा पैटर्न बनाएगा, इस बहुत बढ़िया पैटर्न बन रहा है यहाँ पर, ओके। ब्रेकआउट हुआ है। अगर आपको न्यू इंडिया इंश्योरेंस समझ में नहीं आ रहा तो आप इसमें पुल बैक की वेट कर सकते हैं। आप समझ सकते हैं ना, ऑलमोस्ट यहाँ पर सत्तर अस्सी पॉइंट का पुल बैक होगा अगर गैप डाउन होता है या कुछ होता है तो this should be in your list, एक पुल बैक ज़रूर आएगा, ठीक है। मैंने आपको क्या बोला, फार्मा हो गया, इंश्योरेंस हो गया, उसके बाद आपका आईटी हो गया, ये सब ना जब पुल बैक आ जाएगा ना, जब गिरावट हो जाएगी तब समझना है कि ये कितने गिरे हैं। अगर ये ज़्यादा नहीं गिरते as compare to the main markets तो यहीं पर पुल बैक आएगा, तो आप अलर्ट रहिएगा, ठीक है। तो जैसे आईसीआईसीआई हो गया, H D F C life हो गया, okay, H D F C life, सब में सिमिलर पैटर्न्स बन रहे हैं। इसका मतलब ये पूरा का पूरा जो सेक्टर है इसके अंदर कुछ तगड़ा होने वाला है, तो it has to come down. पूरा राउंडिंग बॉटम है बहुत बढ़िया तरीके से। उसके बाद S B I life insurance, S B I जो है वो लीडिंग चार्ज पे है, तो अगर भाई इसके अंदर कोई एक गिरावट आती है तो मैं इसको सबसे पहले प्रेफर करूँगा। तो अगर मेरे को एक इसके अंदर चार्ट बनाना है कि मैं कैसे कैसे Stocks को सिलेक्ट करने वाला हूँ, तो सबसे पहले मेरे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट होगा इंश्योरेंस सेक्टर। मैंने लास्ट वाले में भी आपको बताया था, जब मैंने N I N I A C L आप लोगों के लिए सिलेक्ट किया तो मैंने बोला था कि इंश्योरेंस सेक्टर में भाई कुछ है सीन, तो थोड़ा इसमें रेडी रह जाना, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या सीन है, और मैंने एक आपको टेक्सटाइल बताया था, तो ये टेक्सटाइल, इंश्योरेंस, फार्मा, ये सब जो है ना इनमें कहीं ना कहीं मूवमेंट्स आना चालू हो गई हैं। तो जैसे ही इनमें एक सपोर्ट आता है या कुछ आता है, this should be in your list. तो जैसे सबसे इसमें लीडर है एस बी आई लाइफ, उसके बाद आपका एच डी एफ सी या आई सी आई सी आई प्रू, ओके, आपका आ, उसके बाद एच डी एफ सी हो गया, आई सी आई सी हो गया, तो ये दो तीन आपके आप अपने सेलेक्ट कर सकते हैं। एच डी एफ सी लाइफ की बात हो रही है, सॉरी, ठीक है ना, ये सब आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इस, इस ऑर्डर के अंदर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। सबसे आपके लिस्ट में एस बी आई लाइफ रहेगा, वो बहुत ज़रूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा एल आई सी, सेम बिल्कुल सिमिलर पैटर्न बन रहा है, आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट ब्रेकआउट दे दिया है और अब यहीं पर ही वो न्यूज़ आ रही है तो मोस्टली प्राइस नीचे आएगी, फिर दोबारा अगर उसके ऊपर निकलती है तो एज यूजुअल आपका बाय आएगा। तो इंश्योरेंस सेक्टर आपके चेक में रहना चाहिए। और उसके बाद फार्मा की अगर बात करें तो ये जो आप देख सकते हैं नाटको फार्मा, ये मैंने बाय किया हुआ, मैंने आप लोगों को बताया भी था कि इसमें मेरी पोजीशन थोड़ी सी लॉन्ग टर्म की है, तो ये मैंने आपको दो या तीन एनालिसिस पहले बताया था नाटको फार्मा। इसमें अच्छा खासा ब्रेकआउट हो रहा है और ये मल्टी ईयर ब्रेकआउट हो रहा है, तो आप देख सकते हैं 2021 से आया। तो अगर इस स्टॉक में कोई पुल, एक पुल बैक आता है या मार्केट नीचे आती है, सौ डेढ़ सौ पॉइंट नीचे आती है, क्योंकि जब भी इस टाइप की मार्केट में झटक लगती है ना, मतलब एकदम से मार्केट गिरती है विदाउट अ रीज़न, तो एकदम से जब गिरती है तो ये अच्छे Stocks भी नीचे आते हैं। तो जितने भी लोग हैं जो लेट प्लेयर्स हैं वो जनरली इस मूव से निकल जाते हैं, क्योंकि उनका आउटलुक होता है छोटा, तो वो लोग वैसे ही सबसे पहले बाहर होते हैं, तो वो बाहर होंगे तो हमें एंट्रीज मिलेंगी, आप समझ रहे हैं बात। तो ये स्टॉक आपके लिस्ट पे रहना चाहिए, ठीक है। तो pharma sector should be in your list. और जितने भी आपके टी सी एस हैं, टी सी एस हो गया, टी सी एस में आप देख सकते हैं पहला करेक्शन आ चुका है, ये वीकली चार्ट है। एंड अगर आप यहाँ देखेंगे इसमें जो ब्रेकआउट है, breakout is around this zone, ओके, तो जस्ट इन केस अगर प्राइस में कोई यहाँ पर 4000 तक प्राइस नीचे आती है, रुकती है, डब्ल्यू पैटर्न बना के ऊपर निकलती है, तो इस रेंज में बड़ी अच्छी बाइंग हो सकती है, तो आप इसमें अलर्ट रहिएगा, ठीक है। तो इसलिए टीसीएस मेरा इस वाली लिस्ट के अंदर है, तो बहुत चेक कर रहा हूँ मैं इसके अंदर, and this should work. Okay, जो हमारा नेक्स्ट सेक्टर है ये है टेक्सटाइल। अब मैं जो आपको बता रहा हूँ फार्मा, इंश्योरेंस, टेक्सटाइल, आईटी, ये सब हैं जहाँ पर पुल बैक्स आएंगे तो आप इनमें हाथ पैर मारिएगा, बिकॉज ये राइजिंग सेक्टर्स हैं, इनमें पुल बैक आएगा तो उसमें डिमांड आएगी, ये आप ध्यान रखिएगा। तो ये आप देख सकते हैं ये जो एरिया 170 तक का, यहाँ पर एक अगर मार्केट डाउन आती है तो पुल बैक एरियाज आ सकते हैं। किटेक्स का आपका, किटेक्स गारमेंट अगर आप देखेंगे, किटेक्स गारमेंट को अभी ब्रेकआउट देना है, अगस्त नाइन्थ को उसकी अर्निंग है, तो जाहिर सी बात है इसमें हम रुक सकते हैं थोड़ा, so not an issue with that. Okay, और इसमें हम वेट कर सकते हैं कि 9 तारीख के बाद ही हम इसके अंदर हाथ पैर मारें। एंड उसके बाद एक है आपका, ये आप देख सकते हैं बहुत अच्छी तरीके से ये दोबारा से एक ब्रेकआउट दे रहा है। एनालिसिस लास्ट टाइम आप लोगों के साथ शेयर किया था मैंने, तो ये सब आप देख लीजिएगा। और एक और, अ, स्टॉक है ग्रीन प्लाई, ठीक है, ग्रीन प्लाई इंडस्ट्रीज, ये सब हैं गाइज जो मेरी लिस्ट में है बहुत बेहतरीन तरीके से। अगर आप यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर एक अच्छा खासा ब्रेकआउट हुआ है राउंडिंग बॉटम, और ये मल्टी ईयर है जो जनवरी 2018 से ब्रेकआउट हुआ है, तो इसको मत छोड़िएगा, this should be in your hit list. जब जैसा भी पुल बैक आएगा 30 पॉइंट 40 पॉइंट का, तो इसके अंदर हाथ पैर ज़रूर मारना, because this is a good stock. और यहाँ पर एक वॉल्यूम राइज हो रही है बेहतरीन तरीके से, तो this should be in your list. Okay, तो लिस्ट आपको दे दी है, आप इसमें अब अपनी प्लानिंग करिए। ओके, सो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। एंड गाइज एक अनाउंसमेंट है, हमारा Swing trading course आ गया है। ओके, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप उसको जाके एनरोल कर सकते हैं। ये अभी एक, अ, प्री इनवाइट है, काफ़ी सारे लोग मेरे को Swing trading course के लिए बोल रहे थे, तो उन लोगों को मैं पहले, अ, यहाँ पर न्योता देना चाहता हूँ। तो आप लोगों के लिए अभी एक लिमिटेड पीरियड पे डिस्काउंट है, तो मेक श्योर आप इसको बुक कर लीजिए, बिकॉज इस जिसमें जितनी भी क्लासेस हैं ये सारी की सारी विद इन 2 वीक्स आ जाएंगी। ओके, उसके बाद इसके प्राइसेस बढ़ जाएंगे, तो मेक श्योर आप उससे पहले इस कोर्स को एनरोल कर लीजिए। Okay, I hope this helps, and video पसंद आए तो लाइक करिएगा, and I see the next one. Bye.